नमस्कार दोस्तों, Gardening Pleasures चैनल पर आप सभी का स्वागत है। फरवरी मार्च का महीना पेड़ पौधों के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इस सीज़न में आप कटिंग से भी बहुत सारे पौधे तैयार कर सकते हैं और बीज से भी कई सारे प्लांट उगा सकते हैं। विंटर प्लांट में धीरे धीरे फ्लावरिंग जब कम होने लगती है, उसके बाद शुरू होता है समर प्लांट का सीज़न। समर सीज़न में फ्लावरिंग करने वाले ज़्यादातर प्लांट परमानेंट होते हैं, जो हमें नवंबर दिसंबर तक फूल देते रहेंगे, लेकिन प्लांट गार्डन में हमेशा बने रहेंगे। तो चलिए दिखाती हूँ ऐसे कौन कौन से समर फ्लावरिंग प्लांट्स हैं जो मार्च के महीने में आप आसानी से घर में लगा सकते हैं। पहले नंबर पर आता है सुंदर रूपा या जट रूपा। ये बहुत ही ज़्यादा ईजिली ग्रो हो जाता है। कटिंग से और सीड से दोनों ही तरीके से इसे लगा सकते हैं और ज़्यादा इसमें केयर की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। महीने में एक बार वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद और केवल दो तीन घंटे की धूप में भी ये प्लांट अच्छी फ्लावरिंग करता है। दूसरे नंबर पर आता है गुलाब। फरवरी की शुरुआत से ही आप हर तरह के गुलाब को कटिंग से लगा सकते हैं। मार्च के महीने में अगर आप गुलाब का प्लांट खरीद रहे हैं तो बटन रोज के फूल आपको अक्टूबर, नवंबर तक मिलते रहेंगे। बाकी रोज प्लांट से ये थोड़ा लो मेंटेनेंस भी है। तीसरे नंबर पर आता है गुड़हल का प्लांट। हिबिस्कस की हाइब्रिड या देसी कोई भी वैरायटी हो, मार्च के महीने में आप इसकी कटिंग भी लगा सकते हैं और नया प्लांट भी ले सकते हैं। मार्च के महीने से इनकी ग्रोथ स्टार्ट हो जाती है। अगर आपके पास पुराने प्लांट हैं जिनमें फ्लावरिंग स्टार्ट नहीं हुई है तो हल्की हल्की सी आप इस टाइम प्रूनिंग भी कर सकते हैं। चौथे नंबर पर आता है बहुत ही खूबसूरत कई कलर्स में मिलने वाला गोम्फ्रेना प्लांट। छोटे छोटे गोल गोल इसके फूल रहते हैं जो कि महीनों तक प्लांट पर खिले रहते हैं। प्लांट के ऊपर ही जब फूल सूख जाते हैं तब इन्हीं फूलों से आप नए प्लांट तैयार कर सकते हैं। जिस तरह आप गेंदा के फूल बोते हैं उसी तरीके से इन फूलों के पेटल्स को तोड़कर मिट्टी में डाल दें। पेटल्स को मिट्टी में बहुत ज़्यादा गहराई से नहीं डालना है। मिट्टी की लेयर केवल आधा इंच ऊपर से लगाना है। बोते समय अच्छे से पानी दे दें, उसके बाद केवल नमी बना के रखना है मिट्टी में। पाँचवें नंबर पर आता है बिल्कुल rough tough plant morning glory. Morning glory को केवल एक बार आप गार्डन में ले आएँ, दोबारा कभी इसके प्लांट आपको नहीं लेने पड़ेंगे। ना ज़्यादा केयर की ज़रूरत, ना ज़्यादा खाद की ज़रूरत। इसकी बेल को आप गेट पर भी लगा सकते हैं। फूल पकने के बाद एक ही फूल से कई सारे बीज इसके निकलते हैं। ये देखिए, इन्हीं सीड से आप ग्लोरी के बहुत सारे पौधे बना सकते हैं और कई सारे कलर्स भी इसमें आते हैं। मॉर्निंग ग्लोरी को बीज से उगाने के लिए फरवरी मार्च का महीना सबसे अच्छा है। इस टाइम आप इसके बीजों को ऐसे ही मिट्टी में फेंक देंगे तब भी ये ग्रो हो जाएंगे। अगला इसी तरह का हार्डी प्लांट है मैक्सिकन पिटूनिया।
एक बार अगर आपने इस प्लांट को लगा लिया तो इतने सारे प्लांट बनेंगे कि आपको उखाड़ के फेंकने पड़ेंगे। ये देखिए, ये जो इसके सीड्स हैं, ये जब ब्राउन कलर के हो जाते हैं तो अपने आप ये चटक के मिट्टी में गिर जाते हैं। इन्हीं बीजों से इसके नए प्लांट बन जाते हैं और कटिंग से भी ये बहुत आसानी से लग जाता है। ये देखिए, सूखने के बाद सीड पॉट खाली बचा है और बीज सारे मिट्टी के अंदर गिर गए हैं। अगर आपके पास पुराने प्लांट रखे हैं तो इस समय साफ़ सफ़ाई करके अच्छे से खाद पानी दे दें। मार्च से दिसंबर तक इसमें भर भर के फूल आएँगे। आठवां प्लांट है हरसिंगार या पारिजात का। ये प्लांट भी आप इस समय बीज से या कटिंग से लगा सकते हैं या फिर नर्सरी से खरीद भी सकते हैं। हरसिंगार में सितंबर, अक्टूबर से फ्लावरिंग स्टार्ट होती है और जनवरी के बाद इसमें फ्लावरिंग बंद भी हो जाती है। रात में इसके फूल खिलते हैं और सुबह धूप निकलते ही फूल गिरने लगते हैं। इसके फूलों में बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। मार्च तक इस प्लांट को ज़रूर लगा लें। अगला प्लांट है अपराजिता का। अपराजिता के प्लांट को भी आप बीज से और कटिंग से दोनों ही तरीके से लगा सकते हैं। फरवरी मार्च में इसके बीज बहुत तेज़ी से ग्रो होते हैं। वैसे मानसून सीज़न में भी आप इसे बीज से ग्रो कर सकते हैं, लेकिन ये देखिए जैसे मटर की फली होती है ना, सेम वैसे ही इसके भी सीड पॉट होते हैं। दिसंबर से जब इसका डोरमेंसी पीरियड आता है तो छोटे जो प्लांट होते हैं वो जल्दी ख़राब हो जाते हैं, इसलिए मार्च तक इस प्लांट को ज़रूर लगा लें ताकि सर्दी आने से पहले नए प्लांट मैच्योर हो जाएँगे तो ये ख़राब नहीं होंगे। दिसंबर जनवरी में जब ये डोरमेंसी में चला जाता है तब इसमें फ्लावरिंग बंद हो जाती है और फरवरी आते ही जैसे ही हम इसकी गुड़ाई करके खाद देते हैं तो फिर से इसमें नई ग्रोथ शुरू हो जाती है और फूल आने लगते हैं। अगला प्लांट है कनेर का। वाइट, पिंक, रेड, येलो किसी भी कलर का कनेर का प्लांट आप इस सीजन में लगा सकते हैं। कनेर का प्लांट कटिंग से ग्रो करने में काफ़ी टाइम लगता है। कटिंग से लगाने के लिए मानसून सीजन ज़्यादा सही रहता है, लेकिन प्लांट अगर आप लगाना चाह रहे हैं तो मार्च में इस समय आप नर्सरी से ले सकते हैं। अगला प्लांट आता है बेला और मोगरा का। ये दोनों ही प्लांट आप फरवरी मार्च में कटिंग से लगा सकते हैं। देखिए, ये है मोगरा और ये है बेला। इसमें से अगर आपने एक प्लांट भी लगा लिया तो पूरे घर को खुशबू से भर देंगे। इसी तरह जैस्मिन फैमिली से आने वाला एक और प्लांट है चांदनी का। सिंगल पैटर्न और डबल पैटर्न है, दोनों ही चांदनी के प्लांट आप इस समय कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। गार्डन को कलरफुल बनाने के लिए बोगनविलिया का प्लांट भी आप इस समय कटिंग से लगा सकते हैं। बहुत ही आसानी से इसकी कटिंग लग जाती है। मैंने कई प्लांट कटिंग से तैयार किए हैं। चंपा की कटिंग भी आप मार्च के महीने में लगा सकते हैं और जो प्लांट आपके पहले से लगे हुए हैं उनकी इस समय कटिंग भी कर सकते हैं। इसी तरह एडेनियम के भी नए प्लांट लगाने के लिए, कटिंग करने के लिए और कटिंग से नए पौधे बनाने के लिए ये समय बहुत ही अच्छा है। मानसून सीजन में एडेनियम के प्लांट पर कटिंग का, रिपोर्टिंग का कोई भी काम नहीं करना।
इस समय आप जो भी करना चाहें कर सकते हैं। अगला प्लांट है गुलाब की तरह दिखने वाला अजेलिया का प्लांट, लेकिन इस प्लांट को केयर की थोड़ी ज़्यादा ज़रूरत होती है, तो अगर आपके पास समय है केयर के लिए तभी इस प्लांट को लें।
अगला
अगला प्लांट है फ्रेंड्स मधुमालती का, जिसे रंगून क्रीपर के नाम से भी जानते हैं। ये प्लांट भी आप इस समय कटिंग से लगा सकते हैं, लेकिन इसकी कटिंग लगने में काफ़ी समय लगता है। 20-25 दिन बाद ही इसमें जड़ें आती हैं। ज़्यादा फूल लेने के लिए आप इसे बड़े गमले में लगाइए या फिर ग्राउंड पर जगह हो तो वहाँ भी लगा सकते हैं। इसके अलावा कुछ प्लांट ऐसे भी हैं जिन्हें केयर की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ती है, बस इन्हें पर्याप्त सनलाइट मिलती रहे, समय पर पानी मिलते रहे और थोड़ी बहुत खाद देते रहें। ये पर्सनल का प्लांट, इसकी छोटी सी भी कटिंग आप लगा देंगे तो ये बड़े आराम से ग्रो हो जाती है। समर और रेनी सीजन में ये काफ़ी अच्छी ब्लूमिंग करते हैं। इसके कई कलर आपको मिल जाएंगे, बस छोटा सा टुकड़ा कहीं से भी आपको दिख जाए, इसके दो-दो इंच के टुकड़े भी आप लगा देंगे तब भी ये लग जाते हैं। वैसे इस समय आप इसे सीड से भी ग्रो कर सकते हैं, लेकिन कटिंग से लगाने का बहुत ही आसान तरीका है।
वैसे
हैंगिंग बास्केट में भी ये प्लांट काफ़ी सुंदर लगता है।
सेम
सेम तरीके से आप दस बजिया का प्लांट भी इस समय लगा सकते हैं। प्लांट को घना बनाने के लिए कटिंग के छोटे-छोटे टुकड़े आप इस तरह से कई जगह पर दबा दें, इसकी कटिंग बहुत जल्दी तैयार हो जाती है। अगला प्लांट है विनका या सदाबहार। दोनों ही प्लांट इस सीजन में लगाने पर बहुत अच्छी ग्रोथ करते हैं। इस समय आप सीड से भी इसके प्लांट तैयार कर सकते हैं और नया प्लांट भी ले सकते हैं। कटिंग और बीज के अलावा इस समय आप कुछ फ्लावरिंग प्लांट बल्ब से भी लगा सकते हैं।
रज
रजनीगंधा बहुत अच्छी खुशबू वाला प्लांट है। इस समय आप इनके बल्ब लगा सकते हैं। ज़्यादा फूल लेने के लिए एक पॉट में दो तीन से ज़्यादा बल्ब ना लगाएं। बल्ब का साइज जितना बड़ा और मैच्योर होगा उतने ही अच्छे इसमें फूल आएंगे। इस अमर लिली के प्लांट भी इस समय बल्ब से बनते हैं।
मार्च
मार्च में आपको इसके खिले हुए प्लांट भी मिल जाएंगे। रेन लिली के भी बल्ब इस समय आप लगा लेंगे तो मानसून सीजन में जब इनके खिलने का टाइम आएगा तब तक प्लांट मैच्योर हो जाएंगे तो अच्छी ब्लूमिंग करेंगे। इसके अलावा सनफ्लावर सीड्स भी आप इस समय बो सकते हैं। सनफ्लावर के सीड्स को आप साल में तीन बार बो सकते हैं, फरवरी से मार्च के बीच में, मानसून सीजन में और नवंबर से दिसंबर के बीच। इसके अलावा और भी फ्लावरिंग प्लांट हैं, आलमंडा, टिकोमा, पीस लिली जो आप इस समय लगा सकते हैं।
जी।
फरवरी लास्ट से स्पाइडर प्लांट में भी ब्लूमिंग स्टार्ट हो जाती है। ब्लीडिंग हार्ट लगाने के लिए भी ये टाइम बिल्कुल परफेक्ट है। तो फ्रेंड्स, आपको कौन से प्लांट का डिटेल वीडियो चाहिए कमेंट में ज़रूर बताएं। मैं पूरी कोशिश करूंगी आप तक वीडियो पहुंचाने की। Thank you.